जय महाकाल। प्रिय भक्तजनों एवं साधक बंधुओं, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही चमत्कारी मंत्र और उसकी साधना लेकर आया हूँ। आज मैं जो साधना आपको बताने वाला हूँ वह एक बहुत ही अचूक और चमत्कारी साधना है। इस प्रयोग के माध्यम से आप अपने जीवन को उच्चता की शिखर तक पहुंचा सकते हैं। इस साधना को करने के बाद आपके जीवन में किसी भी प्रकार का कोई भी अभाव नहीं रहेगा। यह केवल एक साधना नहीं बल्कि मेरे जीवन का अनुभूत साक्ष्य है, अनुभूत प्रमाण है। यह अपने आप में एक बहुत ही चमत्कारी साधना है। इस साधना को यदि सिद्ध कर लिया जाए तो जीवन में किसी भी प्रकार का कोई अभाव नहीं रहता, कोई समस्याएं नहीं रहती। तो आइए आज मैं आपको उस चमत्कारी साधना को बताता हूँ, उस चमत्कारी मंत्र को और उसके रहस्य को समझाता हूँ, ताकि आप भी अपने जीवन को श्रेष्ठ बना सकें, सफल बना सकें। परंतु उससे पहले आपको एक बार फिर बता देना चाहता हूँ कि हमारा शिविर 25 मार्च 2023 को पुनः आयोजित किया गया है छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर में, वीरेंद्र प्रभा होटल में, जहां पर पिछले 21 जनवरी को हमारा शिविर का आयोजन किया गया था, वहीं पर पुनः इस शिविर का आयोजन किया जा रहा है। आप भी इस दिव्य दरबार में आकर के अपने सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। इस शिविर के माध्यम से आप अपने जीवन के सभी प्रकार की समस्याओं का पूर्ण समाधान प्राप्त कर पाएंगे। तो आइए अब मैं आपको बताता हूँ वह चमत्कारी मंत्र और साधना जिसके माध्यम से आप अपने जीवन को उच्चता और पूर्णता की ओर अग्रसर कर सकते हैं। तो आज मैं जो साधना आपको बताने वाला हूँ उसे नवरात्रि के समय में संपन्न किया जाता है। नवरात्रि के प्रथम दिन सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर के पूजा आसन में बैठ जाएं और सामने माँ दुर्गा का एक चित्र या मूर्ति स्थापित करें। तत्पश्चात धूप, दीप, अक्षत, कुमकुम, अष्टगंध, केसर इत्यादि से माँ दुर्गा और नवार्ण यंत्र की पूजा करें। तत्पश्चात स्फटिक की माला से इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है ऐंग ह्रींग क्लींग चामुंडाए विच्चे। इस मंत्र का नौ दिन में आपको सवा लाख बार जप करनी है। इस तरह से सवा लाख जप करने के बाद दशांश हवन करनी है, अर्थात सवा लाख का दसवां हिस्सा हवन करना है। यदि आप इस मंत्र का सवा लाख जप और दशांश हवन कर लेते हैं तो निश्चित तौर पर आपके जीवन के सारी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। आपके जीवन में किसी भी प्रकार का कोई अभाव नहीं रहेगा और जीवन में केवल सफलता ही सफलता प्राप्त होगी।